हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम बात करने वाले हैं बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट को लेकर के। तो आइए इसके एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि भारत की GDP Growth rate को वर्ष 2020-21 के लिए अनुमानित कर दिया गया है। किसके द्वारा ये अनुमान लगाया गया है? तो फिच सॉल्यूशंस के द्वारा अनुमान लगाया गया है। फिच सॉल्यूशंस ने ही हाल ही में भारत की GDP Growth rate को वर्ष 2020-21 के लिए 4.5% बताया था, लेकिन अब घटा करके भारत के GDP Growth rate को वर्ष 2020-21 के लिए 1.8% कर दिया है। वही चीन को लेकर के बताया है हाल ही में कुछ दिन पहले 2.6%, लेकिन अब घटा करके 1.1% कर दिया है फिच सॉल्यूशंस ने। जैसा कि आप जानते हैं कि फिच सॉल्यूशंस की स्थापना वर्ष 2008 में किया गया था और ये पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है किसके, तो फिच रेटिंग्स के। हम फिच रेटिंग्स को लेकर के भी बात करना चाहेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कि World Bank ने भारत की GDP Growth rate को अनुमानित हाल ही में 5 दिन पहले किया था। इसे जानने और समझने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से क्लिक करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हम अब बात करेंगे फिच रेटिंग्स को लेकर के। यहाँ पर बात करेंगे फिच रेटिंग्स को लेकर के, जो कि अमेरिका की क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है और इसकी स्थापना 1914 में किया गया था। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क यूएसए में और लंदन यूके में। वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं लेन लाइनेल और ये रहे लेन लाइनेल। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।